नमस्कार, एसएमपी न्यूज में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी को पता है कि JBKSS का अभी चर्चा बहुत गर्म है। क्यों कह रहे हैं हम इस खबर में आगे दिखाएं, लेकिन हमारे साथ हैं वरिष्ठ उपाध्यक्ष, केंद्रीय उपाध्यक्ष मोतीलाल महतो। दो शब्द इनसे हम जानेंगे। हालांकि पता नहीं कैमरे के फ्रेम से क्यों आजकल मोतीलाल महतो गायब रहते हैं, ये बातें कुछ समझ में नहीं आ रही है कि फ्रेम से बड़ा दूरी दूरी बनाकर रखे हुए हैं। कई लोग ये भी कह रहे हैं कि मोतीलाल महतो कई लोगों को विधायक बनाने आए हैं जो लगातार कोशिश कर रहे हैं। पहले आपने अभी देखा होगा, प्रवासी मजदूरों को सरकार वहां से वापस बुलाई जो विदेश में फंसे हुए थे।
देखिए, पहले सरकार क्या करती है ना, पहले अंधा करने का काम करती है, आंख फोड़ने का काम करती है, फिर चश्मा बांट के संपत्ति बटोरती कि हमने उसको चश्मा दान दिया, उनको रोशनी दान किया है। अब अगर मान लिया जाए, अगर आप सही में रोज़गार दिए होते, सही में नौकरियां दी होती, सही में लोग यहाँ नौकरी कर रहे होते, रोज़गार कर रहे होते, तो विदेश क्यों चले गए? कैमरून जाने की जरूरत क्या था, मलेशिया जाने की जरूरत क्या था, इंडोनेशिया जाने की जरूरत क्या था, मुंबई दिल्ली हजारीबाग जाने, मुंबई दिल्ली हैदराबाद जाने की जरूरत क्या था? जब नहीं दिए होंगे तभी तो जाए हैं। और जब कैमरून में जब 27 लोग फंसे तो उनको सिंपैथी कैसे गेन किया जाए, ये वहाँ जाके करते हैं। ये लोग क्या करते हैं, गमछा देते हैं ये करके और सिंपैथी बटोरने का काम करते हैं। अगर सही मायने में आप हितैषी हैं, जनता के हितैषी हैं, झारखंड के लोगों का हितैषी है, तो यहाँ रोजगार देने का काम कीजिए ना। वो लोग जाएंगे ही क्यों, वहाँ फंसेंगे ही क्यों, वहाँ मर के उनकी लाश ही क्यों आएंगी? अगर मरेंगे भी तो मरना तो आदमी स्वाभाविक है, वो घर पे ही मरेंगे, अपने परिवार के पास मरेंगे, कम से कम लाश लाने के लिए दर दर के ठोकर तो नहीं खाना पड़ेगा। लेकिन ये अगर सही मायने में हितैषी हैं तो इनको कहना चाहते हैं, सरकार को कहना चाहते हैं, अगर सही में हितैषी हैं तो जो 27 मजदूर हैं, क्या वो 27 मजदूर को लाया गया, वो 27 मजदूर फिर से बाहर नहीं जाएंगे? एकदम जाएंगे, स्वाभाविक सी बात है, क्योंकि रोजगार नहीं मिलेगा तो जाएंगे ही जाएंगे। तो उनकी रोजगार मुहैया कराने का काम कीजिए ना, सिंपैथी बटोरने का क्या काम।
अभी आपने सुना होगा कि रांची में, झारखंड में जो ये बातें सामने आ रही है कि 200 कमरों का ताज होटल यहाँ बनने जा रहा है।
ये हमने भी न्यूज़ में सुना है, MOU के माध्यम से टाटा से शायद उनकी MOU हुई है। देखिए, ताज होटल बनने जा रही है, अच्छी बात है, प्रगति एक तरफ दिखनी चाहिए, लेकिन हम हमेशा कहें कि विनाश के सिद्धांत पर विकासवाद नहीं होना चाहिए। विकासवाद विनाश के सिद्धांत पर कभी नहीं होना चाहिए। अगर विनाशवाद के सिद्धांत पर होता है तो विकासवाद नहीं, विनाशवाद ही है। मेरा कहने का मतलब है कि अगर वो होटल बनाने के लिए ज़मीनें ली जाएंगी, ज़मीन अधिग्रहण होगा, जब ज़मीन अधिग्रहण होगा तो उन ज़मीन के जो ये मालिक यानी रैयत जो रहेंगे, क्या उन होटल में उनको शेयर दिया जाएगा? क्या शेयर मिलेगा? क्या उनको सही मुआवजा मिल पाएगा? क्योंकि यहाँ तो CNT का कानून लागू है और CNT का सारे रांची के लगभग ज़मीनों में CNT है। अब उतना ज़मीन तो है नहीं, यानी CNT का ज़मीन का ही अतिक्रमण होगा। अब CNT की ज़मीन का अतिक्रमण, जो जनरल प्लॉट का दाम यहाँ 8 से 10 लाख रुपए पर डिसमिल है, CNT के ज़मीन का 50,000 डिसमिल है, तो क्या ये सही मुआवजा है?
नहीं है। तो CNT में भी एक ऐसा प्रावधान होना चाहिए कि CNT कानून को रहते हुए भी उस ज़मीन का सही हक मिलना चाहिए, रैयत को सही हक मिलना चाहिए, रैयत को सही अधिकार मिलना चाहिए। अरे अगर ये चीज़ें नहीं हो पाती है, चाहे होटल खुले चाहे कंपनी, परसेंटेज पे यानी शेयर धारक जो रैयत हों उन पे उसका शेयर धारक हो, उन पे उनका हिस्सेदारी हो, शेयर हो, चाहे 2% ही क्यों ना हो, चाहे 1% ही क्यों ना हो, लेकिन हिस्सेदारी होनी चाहिए।
कल
नहीं तो वो स्थिति आ जाएगा। कल नियुक्ति बटी है इसका सहायक नगर निवेशक का, जिसमें से 28 पदों में से 17 लोग बाहर के लोगों का हो जाता है।
ये कल का ही है।
ये स्थिति बनी रहेगी। अभी झारखंड में हेमंत सोरेन के कार्यकाल में जितनी भी नियुक्तियां हुई हैं, सभी नियुक्तियों का आप उठा के देख लीजिए, चाहे कृषि पदाधिकारी की बात हो, चाहे फॉरेंसिक लैब की बात हो, चाहे फॉरेंसिक डायरेक्टर के पद की बात हो, चाहे कनीय अभियंता की बात हो, चाहे स्ट्रीट लाइट इंस्पेक्टर की बात हो, चाहे PGT teacher की बात हो, चाहे TGT teacher की बात हो, सब में इसी तरह कमोबेश सभी चीज़ में, चाहे पब्लिक प्रोसिक्यूटर की बात हो, सब में लोग जो बाहर के लोग हैं उसमें 100 सीटों में से 70 से 75% तक लोग घुस गए। यहाँ तो बोला जाता है कि 60-40 की नीति लागू, लेकिन हम तो वो नहीं मानते कि यहाँ 60-40, यहाँ तो 40-60 है। ऐसा लगता है कि केवल रिजर्व की सीटों भी हम लोग नहीं बचा पा रहे। रिजर्व के सीट में OBC के भी सीटें में बहुत सारे बाहर के लोग फर्जी सर्टिफिकेट बना के घुस जा रहे हैं। तो ये सब चीज़ें बैरिकेडिंग लगनी चाहिए। और फर्जी सर्टिफिकेट क्यों बन रही है? क्योंकि हमारे यहाँ जो है खतियान, वो खतियान लागू नहीं है। अब खतियान लागू नहीं रहेगा तो फिर जब स्थानीय बनता है तो खतियान की मांग नहीं की जाती है, डायरेक्ट जाता है प्रज्ञा केंद्र में, स्थानीय बना लेता है, 4000 5000 दे के बना लेता है और यहाँ की नौकरियों में भागीदारी सुनिश्चित कर लेता है। इसका सीधा सीधी उदाहरण है पब्लिक प्रोसिक्यूटर। पब्लिक प्रोसिक्यूटर में 113 पद थे, 113 पद में मेरे पास डाटा है, इसी तरह 72 को बाहर के लोग घुसे हुए हैं, अन्य राज्यों के लोग घुसे हुए हैं। तो 72 को कैसे आ गए? आप अगर आरक्षण के नियम को भी देखें तो 72 के लोग कैसे आ गए? इसका मतलब सीधी सीधी बात है कि OBC में भी अतिक्रमण हुआ है, SC ST में भी अतिक्रमण हुआ है कहीं ना कहीं।
चलिए, यदि हम बात करें, अंतिम सवाल आपसे लेंगे एक दो और, कि जैसे हम पहले ही बोले थे कि मोतीलाल महतो आजकल फ्रेम से गायब है, कारण क्या है?
देखिए, कुछ चीज़ें होती है जो हमेशा मीडिया के सामने नहीं बताई जा सकती, पर थोड़ा बहुत कभी कभी लगता है कि कैमरे से भी रेस्ट लेना चाहिए और उतना कैमरे में आना भी हमें उतना अच्छा लगता नहीं है, क्योंकि हम पीछे से जो बैक सपोर्ट मिलता है, जैसे इस तरह के डाटा का कलेक्ट करना हमें ज़्यादा अच्छा लगता है। पर जहाँ तक बात रहा कि मीडिया में नहीं आना, तो मीडिया में आपको उतना ही बात रखना चाहिए जितना कि लोगों को ज़रूरत हो। ज़रूरत से ज़्यादा देना भी उचित नहीं है। उचित इसलिए नहीं है क्योंकि आप ज़रूरत से ज़्यादा अगर कुछ भी बोल देते हैं तो ये बकवास हो जाएगा। आप वही दीजिए जो जनता को ज़रूरत है। जैसे इस तरह की गड़बड़ियाँ अगर आप मीडिया के सामने लाते हैं तो लोगों की ज़रूरत है, ये चीज़ें समझने की ज़रूरत है।
तो देखिए, इसके पहले भी हमने कहा था कि जो JBKSS का रणनीति तैयार होता है या जयराम महतो जिस रणनीति को लेकर आगे बढ़ते हैं तो कहीं ना कहीं जिसको हम हमेशा कहते हैं दाहिना हाथ कहें या यूं कहें छोटा भाई कहें, मोतीलाल महतो उनके कंधे से कंधा मिलाते नजर आते हैं। हालांकि कैमरे से ज्यादा करके ये दूरी बना करके रखते हैं। हालांकि JBKSS में कई नेता हैं जो भाई कैमरे के लाइव लाइन में हमेशा रहने की कोशिश करते हैं और दिखते भी हैं, लेकिन कुछ नेता ऐसे हैं जो धरातल पर लगातार काम करने की कोशिश कर रहे हैं। और ऐसे में यदि हम बात करें, और क्या आप भी चुनाव में लड़ने या उतरने जा रहे हैं?
देखिए, एक बात तो ये है कि आपने कहा कि कैमरे में क्यों नहीं आते, तो पहला काम है कि हम लोग को विधानसभा नज़दीक है और विधानसभा में हमारा डुमरी विधानसभा पड़ता है, तो वहाँ पर हम चाहते हैं कि रिजल्ट बेहतर हो। जैसे लोकसभा के चुनाव में सबसे ज़्यादा लीड हम लोग ने डुमरी में दिया, पूरे झारखंड में सबसे ज़्यादा लीड अगर कहीं से दिए तो डुमरी से दिए। 90,000 वोटें आई हम, जो हम लोग अन्य पार्टियों से 35,000 लीड किए थे, जो डुमरी में ही था, और आपने भी रिपोर्टिंग किया था। तो वहाँ पर और भी कुछ काम करने की ज़रूरत है। तो मीडिया में ना रहकर आप जितना ग्राउंड में रहेंगे उतना बेहतर आपका रिजल्ट आएगा। रिजल्ट आपको वो उस दिन दिखेगा जिस दिन आपका रिजल्ट आएगा। बाकी आप माइक में कितना बड़ा ये है और आपका ग्राउंड में लेवल पे आपका नहीं है तो आप समझिए जीरो है। हमने ग्राउंड लेवल पे दिखाया है कि हम क्या हैं। हमने मीडिया से छुप के रहा, मीडिया से थोड़ा सा बच के रहा, और हमने ग्राउंड में दिखाया कि हम क्या हैं और क्या हो सकते हैं, वो हमने साबित करके दिखाया है। और आने वाले विधानसभा चुनाव में हम इससे भी बेहतर साबित करके दिखाएंगे कि हम लोग कैमरा के पीछे क्या करते हैं।
तो क्या आप भी चुनाव में उतरने जा रहे हैं, आप भी चुनाव लड़ने जा रहे हैं?
हाँ, स्वाभाविक सी बात है, हम JBKSS का एक आंदोलन का भी जन्मदाता है और संगठन का भी संस्थापक है, और इस नाते भी हम चुनाव लड़ने का ये रखते हैं।
बिल्कुल
और दूसरी बात है कि हमारा संगठन भी हमसे कह रहा है कि आपको लड़ना पड़ेगा, क्योंकि आप एक चेहरा भी हैं, एक आंदोलनकारी भी हैं।
बिल्कुल।
तो सभी तरह से अगर मिला के देखें तो चुनाव लड़ने की रणनीति बन रही है और जैसे ही नाम की घोषणा होती, फिर भी हम ये नहीं कहेंगे कि हम संगठन का एक पदाधिकारी हैं, एक सिपाही हैं, और जो संगठन निर्णय लेगी, जो संसदीय बोर्ड डिसीजन लेगी, जो कोर कमेटी डिसीजन लेगी, उसी को हम अमल करने का काम करेंगे।
तीसरे मोर्चे के समर्थन में है?
हाँ, तीसरा मोर्चा बनना चाहिए, पर तीसरा मोर्चा में ये चीज़ को हमेशा ध्यान पर रखा जाना चाहिए कि अभी टाइम किसका है, समय किसका है। अगर समय धोनी का है तो धोनी को कैप्टेंसी देना चाहिए। अगर टाइम अगर विराट कोहली का है तो विराट कोहली कप्तानी करे। अगर धोनी सचिन का टाइम अगर सचिन का रहा है तो सचिन कप्तानी करे।
मतलब एक साफ किए संदेश है तीसरे मोर्चे का कि जो तीसरा मोर्चा बने उसका मुख्य चेहरा होंगे जयराम महतो।
जयराम महतो उनकी टीम जो है JBKSS lead करे, है ना, JBKSS lead करे, JBKSS में सब तीसरा मोर्चा बन के आए। ऐसा नहीं है कि हम आइए हम आपको चलाएंगे, ऐसे नहीं हो सकता। आपका एक कप्तानी का समय होता है। एक समय धोनी का टाइम था, एक समय राहुल द्रविड़ का कप्तानी का टाइम था, राहुल द्रविड़ ने किया, राहुल द्रविड़ रिटायरमेंट हो गए, उसके बाद भी कोच बनने के बाद कहेंगे नहीं फिर से हम मैदान में उतरेंगे, फिर से कप्तानी करेंगे, तो ये पॉसिबल नहीं है।
बिल्कुल, आपका इशारा किधर है, हमारे दर्शक भी जान रहे हैं, लेकिन हम एक बात ये क्लियर जानना चाह रहे हैं, हमारे दर्शक भी जानना चाह रहे हैं कि जो तीसरे मोर्चे का जो गठन होने का जो बात हो रहा है कि तीसरा मोर्चा बनेगा, तो इसमें ठीक है, मान लीजिए कि आप क्या चाह रहे हैं कि इसकी अध्यक्षता जयराम महतो करें और जो तीसरा मोर्चा बने उसका नाम भी नाम अलग हो या JBKSS के नाम पे ही रहे?
क्योंकि आप नहीं, जो तीसरा मोर्चा है वो पार्टी का, JBKSS का जो पार्टी का नाम है वो तो आप जानवे करते हैं, झारखंड लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा हो चुका है।
हाँ बिल्कुल,
तो इस पार्टी पे जिनको तीसरा मोर्चा में स्वागत है, वो तीसरा मोर्चा में आके इन पे समर्थन दे और अपना भागीदारी सुनिश्चित करे इस विधानसभा में।
मतलब तीसरा मोर्चा का जैसे इंडिया और एनडीए, तो वैसे इस तीसरे मोर्चे का भी कोई नाम रखा जाएगा या
नहीं, इसमें स्वागत रहेगा सभी का, है ना।
लेकिन जेबी के जेएलकेएम का ही नाम से जाना जाएगा?
हाँ, क्योंकि ये पार्टी बन चुकी है ना, ये कर इसके बनने के पहले अगर पहल किया जाता तो हो सकता था कि तीसरे नाम के बारे में सोचा जाता।
नहीं तो ऐसे और भी तो कई पार्टियां हैं जिसका रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी हुआ है,
तो ऑलरेडी हुआ है, देखिए ऑलरेडी हुआ जरूर है, लेकिन उनकी जनाधार नहीं है, सच्चाई यही है।
तीसरे मोर्चे की जो बात चल रहा है।
आप उनके खाली केंद्रीय पदाधिकारी के अलावा आपको कोई नहीं मिलेंगे उस संगठन में। लेकिन आज JBKSS का अपना एक जनाधार है, इस पार्टी का अपना जनाधार है, लाखों लाखों समर्थक है, लाखों लोग सदस्य हैं, तो इनका जनाधार है, पार्टी का अपना विचारधारा है, इन्होंने लड़ाई लड़ा है, इन्होंने मैदान में संघर्ष किया है, इसके लोगों ने संघर्ष किया है, इनके पदाधिकारियों ने संघर्ष किया है, इनके पदाधिकारियों ने लाठी डंडा गोली सब खाया, केस तक सब कुछ खाया है। और बता दीजिए इसके मुकाबले कोई संगठन ने इस तरह का संघर्ष किया होगा तो आज तक।
तो आज की खबर में बस इतना ही। बने रहे एसएमपी न्यूज के साथ, अपना ख्याल रखें क्योंकि आपसे हम, आप है हमारी ताकत। लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे फेसबुक पेज को फॉलो और लाइक जरूर करें, तो वहीं विस्तृत खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।